Hello friends, welcome to my channel. अगर आप home science TGT PGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्विज लगाने के लिए और जो है प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के लिए आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे आयरन को। आयरन हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। न्यूट्रिशन में जो है आयरन से जो है होने वाली बीमारियां जो है एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं और आयरन का संगठन, संरचना, कार्य, ये सब भी जो है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। तो हम शुरू करते हैं अपनी क्लास। आयरन को अगर हम समझना चाहें तो ये हमारे शरीर के लिए जो है खनिज लवण पोषक तत्वों के अंतर्गत आता है। खनिज लवण के अंतर्गत हम आयरन को सम्मिलित करते हैं। आयरन का अगर आपसे प्रतीक पूछे तो हम इसको जो है एफ ई के नाम से जानते हैं, फेरस कहते हैं इसको। हम बात कर लेते हैं कि खनिज लवण जो है हमारे शरीर में वृहद मात्रा में पाए जाने वाले पोषक तत्व नहीं है, ये सूक्ष्म मात्रा में हमारे शरीर में पाए जाते हैं। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जो है लेकिन ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर हम बात करें मात्रा की कि कितनी मात्रा में ये हमारे शरीर में उपस्थित होता है, तो हम अनुमान के तौर पर समझ सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति सत्तर किलो का है तो उस व्यक्ति के शरीर में चार से पाँच ग्राम आयरन उपस्थित होगा। लो ये जो आयरन है इसकी अगर हम संगठन को समझें कि हमारे शरीर में कितना कितना भाग आयरन का कहाँ कहाँ पर होता है, तो उसको हम इस फ्लो के फ्लो चार्ट के बेस पे जो है समझेंगे। रक्त में जो है हमारा सत्तर प्रतिशत आयरन पाया जाता है। यकृत और अस्थिमज्जा में बात करें तो पच्चीस प्रतिशत बचा हुआ, तो सत्तर और पच्चीस और बचा हुआ चार या पाँच परसेंट की अगर हम बात करें तो ये मांसपेशियों में पाया जाता है। तो संगठन की अगर हम बात करें तो हम इसको तीन भागों के हिसाब से समझ सकते हैं, रक्त में, यकृत और अस्थिमज्जा में, और तीसरा है मांसपेशियों में। तो सबसे ज़्यादा अगर पूछे कि आयरन किस भाग में पाया जाता है तो रक्त में पाया जाता है लगभग सत्तर प्रतिशत, उसके बाद यकृत और अस्थिमज्जा में पाया जाता है लगभग पच्चीस प्रतिशत, बाकी जो है मांसपेशियां बचती हैं उनमें लगभग चार प्रतिशत आयरन हमारा पाया जाता है। हीमोग्लोबिन की जो है अगर हम सामान्य मात्रा को समझना चाहें कि पुरुषों के लिए जो है हीमोग्लोबिन की सामान्य मात्रा कितनी होती है और स्त्रियों के लिए जो है हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है, तो ये आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप लिख लीजिएगा। पुरुषों में पूछे अगर कि हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होनी चाहिए तो तेरह दशमलव पाँच से सत्रह दशमलव पाँच मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल ऑफ ब्लड जो है होनी चाहिए। महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में बारह दशमलव पाँच से पंद्रह दशमलव पाँच मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल ऑफ ब्लड। तो ये हो गई हमारे जो है एक औसत जो है हीमोग्लोबिन की मात्रा कि हाँ एक पुरुष में कितनी होनी चाहिए और महिलाओं में कितनी होनी चाहिए। कार्य की बात होती है कि आयरन का कार्य क्या होता है हमारे शरीर में, क्यों ये हमारे शरीर के लिए आवश्यक होता है, तो ये हीमोग्लोबिन के निर्माण में सहायक होता है। और जो रक्त है हमारा, रक्त में मुख्य रूप से हीमोग्लोबिन ही उपस्थित होता है। तो हमारे रक्त के निर्माण के लिए आयरन बहुत ही आवश्यक तत्व होता है। दूसरा पॉइंट है कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का वाहक होता है। यह रक्त में हीमोग्लोबिन तथा मांसपेशियों में मायोग्लोबिन के रूप में पाया जाता है। तो यहाँ से भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि रक्त में आयरन किस रूप में पाया जाता है और मांसपेशियों में आयरन किस रूप में पाया जाता है। तो रक्त की बात करें तो रक्त में आयरन जो है हीमोग्लोबिन के रूप में उपस्थित होता है और मांसपेशियों की अगर बात करें तो मायोग्लोबिन के रूप में मांसपेशियों में आयरन उपस्थित होता है। थर्ड पॉइंट है हमारा मायोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन को संग्रहित करना। क्यों संग्रहित करना? ताकि मांसपेशियां गति कर सकें, अर्थात मांसपेशियों के गति के लिए ऑक्सीजन को संग्रहित करने का काम करता है मायोग्लोबिन, क्योंकि ये मांसपेशियों में पाया जाता है इसलिए कि ये जो है मांसपेशियों से संबंधित कार्य ही करेगा। फोर्थ पॉइंट है हमारा लोहे या आयरन का संग्रह जो है फेरेटिन के रूप में होता है और संवहन जो है ट्रांसफेरिन के रूप में होता है। तो ये दोनों जो है नाम आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं कि आयरन का संग्रह किस रूप में होता है तो फेरेटिन के रूप में, और संवहन पूछे तो संवहन इसका ट्रांसफेरिन के रूप में होता है, इसको लिख लीजिएगा। नेक्स्ट है श्वसन क्रिया में भाग लेने वाले एंजाइम साइटोफॉर्म का निर्माण जो है लोहा यानी कि आयरन ही करता है। तो यहाँ से ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि साइटोफॉर्म के निर्माण के लिए कौन सा खनिज लवण उत्तरदायी होता है, तो आयरन। नेक्स्ट है प्रतिरक्षी कोशिकाओं के निर्माण में जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और आयरन जो है बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में परिवर्तित करता है। जैसा कि आप जानते होंगे कि हम प्रत्यक्ष रूप से विटामिन ए ग्रहण नहीं करते, बीटा कैरोटीन जो है हमारे शरीर में जाने के पश्चात विटामिन ए में परिवर्तित होता है। तो बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में परिवर्तित करने के लिए आयरन जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को फेफड़ों से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो ये एक प्रकार से आयरन का ही कार्य हो गया, क्योंकि रक्त में आयरन जो है हीमोग्लोबिन के रूप में पाया जाता है और हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन को फेफड़ों से लेकर कोशिकाओं तक पहुंचाने का कार्य करता है। अब बात करते हैं कि कार्य तो इसके हमने देख लिए और इसकी अगर जो है हमारे शरीर में कमी हो जाती है तो इसके जो है क्या-क्या रोग जो है हमारे शरीर में उत्पन्न हो सकते हैं। आयरन की कमी से सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि काइलोनीचिया रोग हो जाता है। ये आपसे कई बार जो है रोग पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसको स्टार लगाइएगा। ऐसे भी पूछ सकते हैं कि काइलोनीचिया रोग किस खनिज लवण की कमी से होता है, तो आयरन, या आयरन की कमी से होने वाला रोग, तो ऑप्शन में आपको दिया होगा काइलोनीचिया। दूसरा है लोहे की कमी से माइक्रोसाइटिक एनीमिया हो जाता है। इस स्थिति में आरबीसी की संख्या कम हो जाती है। यह आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट होता है। सबसे पहले तो किस प्रकार का एनीमिया जो है हमारे लोहे यानी कि आयरन की कमी से होता है, तो माइक्रोसाइटिक एनीमिया जो है लोहे की कमी से हो जाता है। और माइक्रोसाइटिक एनीमिया में होता क्या है, इसमें आरबीसी की संख्या जो है कम हो जाती है। दोनों पॉइंट जो है यहाँ से कंफर्म करते हुए चलिएगा। सेकेंड पॉइंट हमारा होता है विटामिन सी तथा विटामिन ई की कमी से लोहे का अवशोषण नहीं हो पाता है। जैसा कि हमने पढ़ा था कि विटामिन जो है बीटा कैरोटीन को विटामिन ए में तो परिवर्तित करने का काम करता ही है, साथ ही साथ जो आयरन होता है वो शरीर में विटामिन सी और विटामिन ई के अवशोषण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और अगर हमारे शरीर में आयरन की कमी होती है तो विटामिन सी और विटामिन ई का अवशोषण जो है नहीं हो पाता है। नेक्स्ट है लोहे की कमी से ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में कोशिकाओं तक नहीं पहुंच पाती। क्यों नहीं पहुंच पाती है? क्योंकि रक्त में जो है आयरन हीमोग्लोबिन के रूप में पाया जाता है और हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को पर्याप्त मात्रा में कोशिकाओं तक पहुंचाने का कार्य करती है। तो हमारे शरीर में जब आयरन कम होगा तो हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम होगी और ऑक्सीजन जो है पर्याप्त मात्रा में कोशिकाओं तक नहीं पहुंच पाएगी। अवशोषण में सहायक तत्वों की बात करें तो कैल्शियम, फास्फोरस, चाय, इमली, tannin, oxalic acid, phytic acid आदि में जो है सहायक होता है।
आगे बढ़ते हैं हम आयरन की प्राप्ति के स्रोत। तो कोई भी पोषक तत्व हमको जो है दो स्रोतों के माध्यम से प्राप्त होता है। पहला स्रोत होता है वानस्पतिक स्रोत और दूसरा जांतव या जंतु जगत का स्रोत। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि वानस्पतिक जगत में हमको आयरन कहाँ कहाँ से या फिर किस किस पदार्थ से जो है प्राप्त होता है। तो हरे पत्तेदार सब्जियाँ जैसे कि पालक, बथुआ, मेथी, चौलाई, पत्ता गोभी आदि आयरन के जो है मुख्य स्रोत होते हैं। गाढ़े भूरे रंग के भोज्य पदार्थ जैसे कि मुनक्का, गुड़, खजूर, इन तीनों में आयरन जो है भरपूर मात्रा में पाया जाता है। सोयाबीन का आटा और मूंगफली में भी कुछ मात्रा में आयरन उपस्थित होता है। प्राणिज स्रोत की बात करें कि जंतु जगत में आयरन कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है तो जैसे कि मांस, मछली, अंडा, ये तीनों ही प्राणिज जगत के स्रोत हैं और इन तीनों से ही आयरन जो है हमको प्राप्त होता है। अवशोषण की बात करें कि आयरन का अवशोषण कहाँ होता है तो आयरन का अवशोषण छोटी आंत में पक्वाशय के अंतर्गत होता है। संग्रह की बात करें कि हमारे शरीर में आयरन का संग्रह किस रूप में होता है तो जैसे कि हमने पढ़ा है कि इसका संग्रह रक्त में हीमोग्लोबिन या फेरेटिन के रूप में होता है और मांसपेशियों में यह मायोग्लोबिन के रूप में उपस्थित होता है। यह स्वतंत्र रूप से संग्रहित नहीं होता है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। रक्त में बात करें तो हीमोग्लोबिन और फेरेटिन के रूप में, मांसपेशियों में बात करें आयरन के संग्रहण की तो मांसपेशियों में ये मायोग्लोबिन के रूप में संग्रहित होता है। उत्सर्जन की बात करें तो बिना अवशोषित आयरन का उत्सर्जन मल के द्वारा होता है। ये है इम्पोर्टेंट पॉइंट। सबसे पहला पॉइंट है हीमोपायसिन क्या होता है, क्या प्रक्रिया होती है, ये जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है समझना, क्योंकि हर बार सिर्फ जो है ऊपर ऊपर से क्वेश्चंस जो है बन के एग्जाम में नहीं आएंगे। हम समझ लेते हैं कि हीमोपाइसिन क्या होता है। ये जो है आरबीसी का एक प्रोसेस होता है। आरबीसी का फुल फॉर्म पूछे तो रेड ब्लड सेल्स कह सकते हैं, रेड ब्लड सेल्स या रेड ब्लड कार्पल्स के नाम से भी ये जाना जाता है।
इसका कार्यकाल पूछे कि आरबीसी का कार्यकाल कितना होता है तो आरबीसी का कार्यकाल 120 दिन का होता है और आरबीसी अपना कार्यकाल यानी कि 120 दिन पूर्ण करने के बाद जो है विघटित हो जाती है और विघटित होने, विघटित ये दो रूपों में होती है। हीमोग्लोबिन है तो दो रूपों में पृथक होगी। पहला रूप होता है हीम का और दूसरा होता है ग्लोबिन का। इसमें विघटित हो जाती है। उसके बाद जो ये हीम है, आयरन, ये जो है अस्थिमज्जा में जाकर आरबीसी के नए निर्माण में भूमिका निभाता है। मतलब कि जब जो नई आरबीसी रेड ब्लड कार्पल्स बनने वाली हैं, उनको जो है उनके निर्माण के लिए यह पुनः अस्थिमज्जा में चला जाता है। ये पूरी प्रोसेस जो है इसी को हम हीमोपाइसिस कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि आरबीसी का कार्यकाल 120 दिन का होता है। अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद जो है ये विघटित हो जाती है। दो तत्वों में विघटित होती है, हीम प्लस ग्लोबिन। ग्लो, ग्लोबिन एक प्रकार की प्रोटीन होती है और हीम मतलब आयरन। तो विघटित होने के बाद जो आयरन होता है वो अस्थिमज्जा में चला जाता है और बनने वाली नई आरबीसीज में जो है सहायता करता है। ये पूरी प्रोसेस जो है हीमोपाइसिस के नाम से जानी जाती है। एंथ्रोपाइसिस सेकेंड पॉइंट है हमारा। इस प्रक्रिया में एंथ्रोपाइटिक कोशिकाओं से परिपक्व आरबीसी को विकसित करती है। ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए। थर्ड है मासिक चक्र के समय जो है पंद्रह से तीस मिलीग्राम आयरन जो है शरीर से बाहर निकल जाता है महिलाओं के। ये पॉइंट भी आप याद रखिएगा कि कितनी मात्रा निकलती है आयरन की मासिक चक्र के अंतर्गत। लोहा प्रोटीन के साथ मिलकर शरीर में रहता है। जैसा कि हीमोग्लोबिन में हमने पढ़ा है ना कि हीम मतलब आयरन और ग्लोबिन मतलब प्रोटीन, तो प्रोटीन और खनिज लवण दोनों के ये जो है संयोजन होता है। तो हम कह सकते हैं कि लोहा प्रोटीन के साथ मिलकर ही शरीर में रहता है। हमारे शरीर में उपस्थित लोहा दो रूपों में होता है, पहला होता है हीम लोहा और दूसरा होता है नॉन हीम लोहा। हीम आयरन को हम समझते हैं सबसे पहले। रक्त में हीमोग्लोबिन जो है उपस्थित रहता है, हीम आयरन में जो है रक्त में हीमोग्लोबिन में उपस्थित रहता है। जैसे कि यकृत, मांस, मछली, इन भोज्य पदार्थों में उपस्थित लोहे का अवशोषण जो है साठ से सत्तर प्रतिशत हो जाता है। नॉन हीम आयरन की बात करें तो इसके अवशोषण के लिए एस्कॉर्बिक एसिड की आवश्यकता पड़ती है। ये हमारे शरीर में ऐसे ही अवशोषित नहीं हो जाता। तो यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके लिए बन के आ सकता है कि नॉन हीम आयरन जो होता है उसके अवशोषण के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है, तो एस्कॉर्बिक एसिड की आवश्यकता पड़ती है। और जो हीम आयरन है वो जो है जो जांतव जगत के स्रोत हैं हमारे आयरन प्राप्त करने के, जैसे कि यकृत, मांस, मछली, इन भोज्य पदार्थों में उपस्थित जो आयरन है उसका अवशोषण लगभग 60 से 70 प्रतिशत हमारे शरीर में हो जाता है। तो अगर मुख्य रूप से पूछा जाए कि आयरन का जो है मुख्य स्रोत क्या होता है तो हम जंतु जगत ही बताएंगे, क्योंकि जंतु जगत से जो है प्राप्त आयरन लगभग 60 से 70 प्रतिशत हमारे शरीर द्वारा अवशोषित हो जाता है। तो ये था हमारा आयरन का चैप्टर। इससे जो है रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, प्रैक्टिस सेट लगाने, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you guys.